हेलो दियर स्टूरेंट्स वेलकम तू माई चैनल पमारमेट्स क्लासिज तोड़े वी स्टेडी नाओ चैप्रेस नूमर 14 इस्टेटिक्स कि एक्सेसाइज बेटा 14.4 में आप सेंटल टेंडेंसी से रिडिट कॉस्टेंज करना हैं हमें मीन, मौड, मीडियन फाइंड करना है इसकाज नेक्स्ट कॉस्टेंज एक्सेसाइज 14.4 का कॉस्टिन नंबर टू कॉस्टिन नंबर टू एक्सेसाइज में इने मैथमेटिकल टेस्ट गिवन तो फिप्टीन स्टूरेंट्स दा फॉल्वाइंग मार्क्स आउट ओफ वन सेमें इस कोशिन नंबर वन की तरह में यह कोशिन सौल करना है सबसे पहले बैटा सबसे पहले जब यह data दिया हुए तो इस data का हम ascending order लिखते हैं ascending order में सबसे पहले सबसे smallest number, फिर से बड़ी number, फिर से बड़ी number तो this is the ascending order, ascending order में लिखने के बाद अब सबसे पहले हमें इसका mean find करने, mean find करने का आप तरीका जानते हैं mean क्या होते है, data का sum upon number होती है, तो करते हैं तो पेटा mean is equal to होते है, sum of data upon number of data, अब हम 39 plus 40 plus 40 plus 41 plus 42 इन सबको added करते हैं, तो total add करने पे कितना देंगे, 822 upon 15, 15 से 822 को divided कर दीजिए तो divide करते हैं, तो 54.8 क्या जाएगा इसका mean, अब mode find करते हैं, तो mode क्या होता है पेटा, जो सबसे जादे frequency रखता है तो आप इसमें देख रहे हैं कि सबसे जादे time repeated कौन सी number हो रही है, 52, तो इसमें 52 सबसे जादे time repeated है तो इस data के अंदर 52 क्या होगा इसका, mode हो जाएगा, तो mode is equal to क्या हो जाएगा बेटा तो mode किसके बरावर है, 52 क्यों हो, क्योंकि इसमें इसकी maximum frequency इन data में, data में इसकी maximum frequency है, इस जिसे mode आपका हो गया 52 अब बेटा, median जब find करते हैं, तो median यह देखते हैं कि number पर, अब number है हमारे 15, 15 क्या है बेटा, odd number है, यहाँ पर हमारे पास n number है 15, और हम यह odd है, odd निकालने के लिए median का formula क्या होता है, इस n में, plus 1 करते हैं, by 2 कर देते हैं, अब n में plus 1 करोंगा, तो 15 और 1, 16 तो 16 by 2, तो 16 by 2 तो 8 वाली terms कौन सी है बेटा, 52, तो इसके लिए, इसकी जब median आगी हो कितनी आगी बेटा, 52, तो 52 क्या आगी है इसका, answer आगे है, ऐसी बेटा यह दिए हम question number 4 को देखते हैं, find the mode, हमें mode find करने हैं, और यह हमें data दे रखा है, इस data में हमें यह देखते हैं कि सबसे ज़्या numbers है हमारी क्या है, इसकी mode, तो इस number में data में mode क्या हुआ इसका, 14, अब यह जो question number 3 है, इसमें already हमें data का sending order में लिखा हुआ है, और इसका हमें median दे रखा है, next वीडियो में हम इस questions को करेंगे, after all question number 4 and 2 ही, इसके लिए आपको यहां पर करना है,